श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको पापांकुशा एकादशी व्रत कथा सुनाऊंगी। तो चलिए सुनते हैं पापांकुशा एकादशी व्रत कथा। बोलिए गणेश जी महाराज की जय, बोलिए विष्णु भगवान की जय। पापांकुशा एकादशी अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को कहते हैं। इस एकादशी का महत्व स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने धर्मराज युधिष्ठिर को बताया था। इस एकादशी पर भगवान पद्मनाभ की पूजा की जाती है। पाप रूपी हाथी को इस व्रत के पूर्ण रूपी अंकुश से बेधने के कारण ही इसका नाम पापांकुशा एकादशी हुआ। इस दिन मौन रहकर भगवत स्मरण तथा भोजन का विधान है। इस प्रकार भगवान की आराधना करने से मन शुद्ध होता है तथा व्यक्ति के सद्गुणों का समावेश होता है। आइए सुनते हैं पापांकुशा एकादशी व्रत कथा। प्राचीन काल में विंध्य पर्वत पर क्रोधन नामक एक मशहूर बहेलिया रहता था। उसने अपनी सारी जिंदगी हिंसा, लूटपाट, मद्यपान तथा मिथ्या भाषण आदि में व्यतीत कर दी। जब जीवन का अंतिम समय आया तब यमराज ने अपने दूतों से कहा कि वे क्रोधन को ले आएं। यमदूतों ने क्रोधन को बता दिया कि कल तेरा अंतिम दिन होगा। मृत्यु के भय से भयभीत वह बहेलिया महर्षि अंगीरा की शरण में उनके आश्रम जा पहुंचा। महर्षि ने उसके अनय विनय से प्रसन्न होकर उस पर कृपा करके उसे अगले दिन ही आने वाली अश्विन शुक्ल एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करने को कहा। इस प्रकार वह महाताप की व्याध पापांकुशा एकादशी का व्रत पूजन कर भगवान की कृपा से विष्णु लोक को गया। उधर यमदूत इस चमत्कार को देखकर हाथ मलते रह गए और बिना क्रोधन को यमलोक वापस लौट गए। पापांकुशा एकादशी के दिन एक और भी कथा सुनी जाती है जो कि इस प्रकार है। एक बार युधिष्ठिर ने श्री कृष्ण से पूछा कि अश्विन शुक्ल पक्ष एकादशी का क्या महत्व है और इस अवसर पर किसकी पूजा होती है और इस व्रत का क्या लाभ है। युधिष्ठिर की मधुर वाणी को सुनकर गूढ़ातीत श्री कृष्ण भगवान बोले। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे कुंती नंदन, अश्विन माह के शुक्ल पक्ष एकादशी का नाम पापांकुशा है। इसका व्रत करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं तथा व्रत करने वाले अच्छे पुण्य का भागी होता है। इस एकादशी के दिन इच्छित फल प्राप्ति के लिए भगवान विष्णु की पूजन करनी चाहिए। इस पूजन के द्वारा मनुष्य को स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। हे अर्जुन, जो मनुष्य कठिन तपस्याओं के द्वारा फल प्राप्ति करते हैं वे फल इस एकादशी के दिन क्षीर सागर में शेषनाग पर शयन करने वाले भगवान विष्णु को नमस्कार कर देने से मिल जाता है और मनुष्य को यम के दुख नहीं भोगने पड़ते। हे पार्थ, जो विष्णु भक्त शिव जी की निंदा करते हैं अथवा जो शिव भक्त विष्णु भगवान की निंदा करते हैं वे नरक को जाते हैं। हजार अश्वमेध तथा सौ राजसूय यज्ञ का फल इस एकादशी के सोलहवें भाग के बराबर भी नहीं होता। अर्थात इस एकादशी व्रत के समान संसार में कोई अन्य व्रत नहीं है। इस एकादशी के समान विश्व में पवित्र नदी भी नहीं है। जो मनुष्य एकादशी का व्रत नहीं करते वे सदा पापों से घिरे रहते हैं। जो मनुष्य किसी कारणवश केवल इस एकादशी का उपवास भी करता है तो उसे यम के दर्शन नहीं होते। इस एकादशी के व्रत को करने से मनुष्य को निरोगी काया तथा सुंदर नारी और धन धन की प्राप्ति होती है और अंत में वह स्वर्ग को जाता है। जो मनुष्य इस एकादशी के व्रत में रात्रि जागरण करते हैं उन्हें सहज ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। इस एकादशी के व्रत करने वाले मनुष्यों को मातृ पक्ष के दस पुरुष, पितृ पक्ष के दस पुरुष तथा स्त्री पक्ष के दस पुरुष भगवान विष्णु का रूप धरकर एवं सुंदर आभूषणों से परिपूर्ण होकर विष्णु लोक को जाते हैं। जो मनुष्य अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की पापांकुशा एकादशी का विधान पूर्वक उपवास करते हैं उन्हें विष्णु लोक की प्राप्ति होती है। जो मनुष्य एकादशी के दिन भूमि, गौ, अन्न, जल, खड़ाऊ, वस्त्र, छत्र आदि का दान करते हैं उन्हें यम के दर्शन नहीं होते। दरिद्र मनुष्य को भी यथाशक्ति कुछ देकर कुछ पुण्य अवश्य अर्जित करना चाहिए। जो मनुष्य तालाब, बगीचा, धर्मशाला, प्याऊ आदि बनवाते हैं उन्हें नरक के कष्ट नहीं भोगने पड़ते हैं। वह मनुष्य इस लोक में निरोगी, दीर्घायु वाले पुत्र तथा धन धान्य से परिपूर्ण होकर सुख भोगते हैं तथा अंत में स्वर्गलोक को जाते हैं। भगवान श्री हरि की कृपा से उनकी दुर्गति नहीं होती है। पापांकुशा एकादशी व्रत कथा संपूर्ण। बोले विष्णु भगवान की जय। श्री एकादशी माता की जय।